गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays पे एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में विजयनगर साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये वीडियो दिखाने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि विजयनगर साम्राज्य के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ा है और विजयनगर साम्राज्य से संबंधित जो भी टॉपिक हैं हमने सारे के सारे कवर किए हैं और अन, ये विजयनगर साम्राज्य से संबंधित ये अंतिम वीडियो है जिसमें हम जो एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तर। विजयनगर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? तुंगभद्रा नदी। कृष्णदेवराय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो कृष्णदेवराय ने अमुक्त माल्यद नामक पुस्तक लिखी थी। विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की थी? संगम वंश ने। विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की? वो था आपका कृष्णदेवराय। विजयनगर के शासकों ने कौन सी भाषाओं को प्रोत्साहित किया? तमिल, तेलुगु और संस्कृत भाषा को प्रोत्साहित किया। कृष्णदेवराय किसके समकालीन थे? बाबर के समकालीन थे। तालिकोटा का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल क्या कहते हैं? हम्पी। मरमर विधि से गोल गुंबद का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? मोहम्मद आदिल शाह द्वितीय द्वारा। विजयनगर के गौरव के भग्नावशेष और इसकी वास्तुशैली के ऐतिहासिक महत्व का स्थान अब कहाँ देखा जा सकता है? हम्पी में। किसने बीजापुर में स्थित गोल गुंबद का निर्माण किया जो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा गुंबद है, जो अपनी मर मरस्रावी गैलरी के लिए प्रसिद्ध है? वो है आपका मोहम्मद आदिल शाह ने। हम्पी, तिरुवनमले, चिदम्बरम, श्रीरंगम, तिरुपति आदि में मंदिरों के सामने की ओर बने हुए राय गोपुरम का निर्माता कौन था? कृष्णदेवराय। गोल गुंबद कहाँ है? बीजापुर में। बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था? अलाउद्दीन बहमन शाह है, जिसे जफर खान भी कहा गया है। प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी किस राज्य से संबंधित थी? बीजापुर से। होयसल की राजधानी का नाम क्या है? द्वार समुद्रम। बीदर में मदरसे का निर्माण किसने करवाया था? महमूद गवां ने। कोहिनूर का हीरा किस खान से निकाला गया था? गोलकुंडा से।
बहमनी राजाओं की राजधानी कहाँ थी? गुलबर्गा। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? हरिहर एवं बुक्का ने। विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत किस वंश का शासन अधिकतम समय तक था? संगम वंश का। भवन राज्य स्थापनाचार्य का विरुद्ध किसने धारण किया? कृष्णदेवराय ने। किस गजपति शासक ने अपनी पुत्री का विवाह है कृष्णदेवराय के साथ किया था? वह आपके प्रताप रुद्र। विजयनगर साम्राज्य का महानतम शासक कौन था? कृष्णदेवराय। कृष्णदेवराय का संबंध किस वंश से था? तुलु वंश से। नरसा नायक किस शासक का संबंध था? इमाडी नरसिंह का। सल्लू वंश का संस्थापक कौन था? सल्लू नरसिंह। सर्वप्रथम किस शासक ने मुसलमानों को सेना में भर्ती करना प्रारंभ किया था? वह आपका देवराय द्वितीय। किस तुगलक शासक ने हरिहर एवं बुक्का को बंदी बनाया तथा दिल्ली लाया? मोहम्मद बिन तुगलक। हरिहर एवं बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की नींव कब डाली? 1336 ईस्वी में। संगम वंश का महानतम शासक कौन था? देवराय द्वितीय। पश्चिमी तट पर विजयनगर साम्राज्य का प्रमुख व्यापारिक पतन था कालीकट। कृष्णदेवराय किस अवधि के बीच विजयनगर साम्राज्य का राजा था? 1509 ईस्वी से 1530 ईस्वी। विजयनगर साम्राज्य में प्रमुख प्रांतपति क्या कहलाते थे? नायक। किस भूभाग के लिए बहमनी और विजयनगर साम्राज्य बार बार लड़ते थे? रायचूर द्वाब के लिए। प्रथम बार विजयनगर साम्राज्य को अस्त व्यस्त किसने किया था? तैमूर लंग ने। कृष्णदेवराय के राजगुरु कौन थे? व्यासराज। कौन एक पुर्तगाली सिक्का था जिसका विजयनगर राज्य के पश्चिमी तटीय क्षेत्रों में प्रचलन था? क्रूजाडो। बुक्का प्रथम के समय तेलुगु का महान कवि कौन था? नचन सोम। वेदों के महान प्रख्यात टीकाकार कौन थे? माधव और सायण। नगर का घेरा साठ मील का था, जिसमें प्रायः नब्बे हज़ार व्यक्ति शस्त्र धारण करने के योग्य थे। यह कथन किस लेखक का है? निकोलो कॉन्टी का। विजयनगर सदृश न तो कोई शहर देखा है और न उसके समान विश्व में किसी नगर के बारे में सुना है। नगर की सुरक्षा के लिए एक के अंदर एक सात परकोटे बनाए गए हैं। यह कथन किसका है? अब्दुल रज्जाक का। किस विदेशी यात्री के अनुसार विजयनगर साम्राज्य में 300 बंदरगाह थे? अब्दुल रज्जाक के समय में। विजयनगर साम्राज्य के शासक किस धर्म के अनुयायी थे? वैष्णव धर्म के।
बहुत विस्तृत, अत्यंत घना और हीरो पीयू के लालों, चीन के रेशम, सिकंदरिया के सिल्क, मालाबार के मुस्क काफूर, मिर्च, दालचीनी व चंदन के घने व्यापार का केंद्र था। उक्त कथन किसका है? एडुआर्डो बारबोसा का। निकोलो कोंटी किसके शासनकाल में भारत आया था? देवराय प्रथम के समय में। ठीक है। संगमकालीन किस शासक ने अपना दूत मंडल चीन भेजा था? बुक्का प्रथम ने। राजा मध्यम ऊंचाई का और सुंदर रंग का तथा भव्य आकृति का, पतला होने की अपेक्षा कुछ मोटा सा है तथा उसके चेहरे पर चेचक के दाग हैं। वह अत्यंत प्रभावशाली एवं सर्वगुण संपन्न शासक है। उपयुक्त कथन किसका तथा किसके बारे में कहा गया है? डोमिंगोस पायस ने कृष्णदेवराय के बारे में कहा है। एक राजा को हमेशा धर्म के अनुसार शासन करना चाहिए, ये कथन किसका है? कृष्णदेवराय का। किस शासक को गजब हेकर की उपाधि मिली? देवराय द्वितीय। तो देखिए फ्रेंड्स, जो भी क्वेश्चन आंसर हमने यहाँ पर पढ़े हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो को आप बार-बार देखें और यदि कोई भी आपके पास सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।